नमस्कार बहुत बहुत प्वागत हमारे चैनल में मैं हूँ शेयर फिरीद दुबे चलिए आज की रेशिपी सेर करते हैं आप लोगों को इसाथ में उससे पहले कि आप लोग नहीं किया है तो कर लिए लाइक भी कर दीजिए सेर भी कर दीजिए हुए ज Corni سेर करने जा रहा है आप लोगों सार्ज सेर कर लेज़िलर की तो स्टार्ट करते हो देखते हैं में क्या क्या लगे का वेजिछ बनाने के लिए सबसे पहले हमाँ पास ग्रे पटाटों हो जिसको हम नहीं मेस कर लिया ग्रेट कर लिया है और चॉप बेजी टेवल है बेजी टेवल है और चीच राड़ लो कैप्सी कंप बैल पेपर चीच पोटे चीच ऑलीव और्गेनो वाइट पेपर चिली फिलेक्स बटर सक्कार ब्लेक पेपर माच्रर सौस वातर तो चली राइस बनाने अधिन लगने तो चली हम पोटे चीच डालेंगए ग्राम से करीब 40 ग्राम इसकुन हम इसमें चीट डालेंगे दो टेवल इसकुन जो वेजिटेवल हमने चॉप करके रखा था वो डाला इसके अंदर ब्रोकली है जुगनी है गेरेट है बीन्स है और ग्रीन पीस है मिक्स वेजिटेवल आप टी जोन हम इसमें बाइट पेपर डालेंगे आफ टी सकुन डालेंगे warm लेक फेपर डालेंगे हम आप टी सकुन डालेंगे 5 स्वादनुसार डालें ये भी त्या अपने साबसें डालिए का की जैसे आ Jacobs कहते हैं मैस कर लेंगे हमारा मसाला कम्प्लीट है और काफी जो हमने डाला ता उसमें पर्फेक्स ता तो आप लोग हमेसा चेक कर लें बनाते समय की नमाक और मिल्टी आप लोगों लगता है तो आप उसमें डाल सकते हैं और में मेंदर लिया है और करिब 100 ग्राम एक मख पानी डाला है इस काटोरी से दो काटोरी पानी डाला है चलिए इसमें इसे इस तरीके सामेस के अंदर बांडिंग करेंगे और इसको आप लोगों ब्रेड करम दिखाया था इसके अंदर इस तरीके से लगा लेंगे अच्छे से देखिए एक दम कम्प्लीट है चलिए हम टिक्की को फराई कर लेते हैं और श्राप लोगों दिखाते हैं देखिए इस तरीके से हमारे टिक्की फराई हो जाए पानी गरम करने के लिए रखा है और शरीके से बनाएंगे जब कोई बढ़ता लगेंगे तो यह पानी टैच होने चीए देखिए इस तरीके से यह तो हम इसमें सॉस बनाएंगे सबसे पहले हम अंडा डालेंगे अगर आप लोग अंडा नहीं खाते हैं तो आप अलग साम बहलों बताएंगे आप लोग लेकिन हो लेने सॉस जो है वो एक से ही बनता है इस तरीके सम चला लेंगे इसको इसमें हम बटर डालेंगे अंडे का भाय एलो एक डालेंगे वो डालते हैं भाय टेक नहीं डालेंगे इसके अंदर तरीके सम चला लेंगेний इसमें तो टेबली स्कून बटर डालाा इसमें दो टी स्कून हम इसमें मस्टर्ड डालेंगे सॉस मस्टर सॉस हमारा जो कि हम उपर से डालेंगे और इसमें हम वाटर डालेंगे सॉरी बेनिगर डालेंगे दो टी स्कून अगर आप लोग के पास बेनिगर नहीं है तो आप इसमें लेमन जूस भी डाल सकते हो आप टी स्कून सॉल्ट डालेंगे सॉल्ट तो स्वाधनुसा डालेंगे सॉस हमारा कंप्लीट है तो इसमें हलका सम बटर डालेंगे पहले इसमें हमने दो टी स्कून बट बता है ते खाइंच और अलका साम इसके लिए अब इसके अंदर हम राइस करेंगे एक ट्री राइस डालेंगे इतना हम इसके अंदर कैप्चिक भुष जल्ली पक जाता है तो हमने राइस जाला यह पहले शेराइस पकाकर रखा था तौल्ट डालेंगे हाप टी स्कून का एक्त्म लाल हो जाने चीए हम हम सौते कर लेंगे हाफ टीस कुन इसके अंदर में और डालेंगे जालिक लेंगे तो ती स्कून ऑनिर डालेंगे कोज़ितेबल बनाएंगे मेनल हालें על की देखिवटेबल डाल दिया है यहां चराआज़सा बेंद्साल डौसे फाली कि दालेंगे पुरा मीजा रेड़ी है, हम रेड़ी करते हैं इस तरीके से उपर रख लेंगे, देखिए, इसमें हम इस तरीके से पत्ते लगाएंगे, इसमें राइस रखेंगे, सबसे पहले हमने राइस रखाई देखिए, और यह आप लोगों दिखाए था जो बॉल में है, और हम इस तरीके से पताटो की टिक्की जो उपर लगा लेंगे, पेजी के वाल, इस तरीके से हम दवा के इस तरीके कट मारके हैं, और यह हमारा सिलर रेड़ी, चले आप लोगों एक जादू दिखाएंगे इसके अंदर हम इसके उपर हम सॉस डालेंगे, जो यह हमने सॉस डाला, देखिए और इसके और इसके साथ जो आप लोगों बताया था, इसमें अगर आप लोग एक अंडा नहीं लेते हैं, तो आप लोग बाइट सॉस इसके अंदर आड कर सकतें, जिस तरीके सामने एक एड किया था, और यह गालिक ब्रेट इसके साथ में जाती है, इसके अंदर डालेंगे, और देखिए इस तरीके से, तो हमारा सिलर कम्प्लीट,